तो हेलो गाइस, तो स्वागत है सभी का हमारे चैनल Fantasy Talent HuB में। तो गाइस अगर चैनल पे पहली बार है तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे सेट कर दो ताकि आप लोगों को हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो अगर आपने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो Telegram को फटाफट से ज्वाइन कर लो, क्योंकि अभी तक वहाँ पर इक्कीस हज़ार लोग ज्वाइन हो चुके हैं। तो आप लोग क्यों पीछे हो यार, फटाफट से ज्वाइन करो Telegram को। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा है। अगर Telegram का लिंक काम नहीं कर रहा तो मैं आपको एक सिंपल तरीका बता देता हूँ कैसे ज्वाइन करना है। सबसे पहले Telegram में जाओ, वहाँ पे सर्च बार में लिखो, बड़ा बड़ा लिखना है आपको F T H eight seven seven. बहुत ही सिंपल है और वहाँ पे इक्कीस हज़ार सब्सक्राइबर वाला हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा, तो फटाफट से ज्वाइन कर लेना। तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको बता दूं इस वीडियो में ACT vs DNA के मैच को कवर करने वाला हूं, तो एक ही वीडियो में आपको दोनों मैचेस की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जिससे आपको बार बार वीडियो देखना नहीं पड़ेगा। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बिना स्किप किए वीडियो को देखना ताकि आपको एक एक प्लेयर का समझ आए। अगर आपने किसी भी एक प्लेयर को मिस कर दिया तो हो सकता है आप जीएल या थ्री फोर मेंबर में आप हार जाओ। तो बिना देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, फटाफट से चलते हैं प्लेयर स्टैट्स में। उसके लिए हमें इसको करना पड़ेगा। तो भाइयों हम आ चुके हैं यहाँ पे प्लेयर स्टैट्स में। यहाँ पे देखो ग्यारहवां बारहवां मैच खेला जाएगा ACC वर्सेज DNA के बीच, जो कि सीबर्न क्रिकेट ग्राउंड के स्टेडियम पे खेला जाएगा। तो वेदर की बात करें तो वेदर एकदम क्लियर रहेगा। ग्यारह किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से यहाँ पे हवा चलेगी, ज़्यादा तेज़ तो नहीं होगी और यहाँ पे कोई भी चांस नहीं है कि यहाँ पे बारिश आने की, ठीक है। तो पिच रिपोर्ट की बात करें तो पिच यहाँ पे ना बड़ी मतलब एक अजीब तरीके का रिएक्ट कर रही है। जैसे कि एक मैच में एक सौ पैंतीस भी बन रहा है तो दूसरे मैच में सिक्सटी सेवन या सिक्सटी भी बन रहा है। तो लेकिन जो एवरेज स्कोर रहेगा यहाँ पर लगभग एक सौ पच्चीस से एक सौ बीस का रहेगा। अगर कोई भी टीम अच्छी बैटिंग कर लेती है तो यहाँ पे एक सौ पच्चीस से एक सौ बीस बना सकती है। तो प्रोबेबल Playing11 के साथ ACT मतलब ACC के प्लेयर्स के स्टैट्स के बारे में बात करेंगे। जहाँ तक कि मुझे प्रोबेबल इलेवन लग रही है कि यही खेलने चाहिए, तो इस हिसाब से मैंने बैटिंग ऑर्डर भी किया। तो यहाँ से ओपन करेंगे एहसान यूसुफ, सोलह मैच में ओवरऑल स्कोर एक सौ उनचालीस रन है और पंद्रह विकेट है। तो लेकिन रिसेंट रिकॉर्ड देखो, मैंने यहाँ पे दो दो मैचेस के रिकॉर्ड डाले हुए हैं। चार मैच में चार रन दो विकेट, फिर एक रन जीरो विकेट, छिहत्तर पॉइंट्स का एवरेज इनका Dream11 में। उसके बाद बलविंदर संधू उनचालीस मैच में छः सौ चौवालीस रन तेईस विकेट ओवरऑल रिकॉर्ड है। रिसेंट रिकॉर्ड देखो पाँच रन तीन विकेट, फिर पच्चीस रन एक विकेट और पॉइंट्स का जो एवरेज है Dream11 में वो छिहत्तर पॉइंट्स का एवरेज है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये दोनों प्लेयर। उसके बाद इमरान आसिफ की बात करें तो इमरान आसिफ आपको ओवरऑल रिकॉर्ड में दिखेंगे तैंतीस मैच में चार सौ पचानवे रन बीस विकेट, चौदह रन जीरो विकेट और आठ रन जीरो विकेट, जो कि इनका रिसेंट का रिकॉर्ड है। और एवरेज जो पॉइंट्स की है वो चौवालीस पॉइंट एवरेज है। बात करेंगे नीचे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि वन डाउन करेंगे और बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर यहाँ से आ जाते हैं हमारे आकिब आकिब इकबाल, तैंतालीस मैच में चार सौ अड़सठ रन बत्तीस विकेट, पैंतीस रन जीरो विकेट जो कि रिसेंट है, और चार रन जीरो विकेट जो कि रिसेंट है। पैंतालीस पॉइंट का एवरेज है इनका। उसके ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मिर्जा एहसान की बात करें तो पचास मैच में सात सौ एक रन एक विकेट, रिकॉर्ड तो बहुत अच्छा है बट अभी तक टूर्नामेंट में इतना कुछ बड़ा कर नहीं पाए। पहले मैच में बीस, दूसरे में अठारह, और पॉइंट्स का एवरेज भी इतना कुछ खास नहीं है, पच्चीस पॉइंट एवरेज है। तो आप इनको चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, चाहो तो टीम में रख भी सकते हो। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करके चलिएगा क्योंकि सिलेक्शन काफ़ी कम है मेरे हिसाब से, जहाँ तक मुझे लग रहा है। उसके बाद उमेर तारिक काफ़ी डिफरेंशियल चॉइस रहेंगे, तो ओवरऑल स्कोर देखोगे तो बयालीस मैच में 213 रन 24 विकेट है। और वैसे देखोगे इस टूर्नामेंट में तो तीन रन जीरो विकेट, अट्ठाईस रन एक विकेट। और पॉइंट्स का एवरेज देखोगे तो अड़तीस पॉइंट एवरेज है। उसके बाद अदनान हैदर बहुत ही मतलब फ्लॉप बल्लेबाज कह सकते हैं इनको, चार मैच में अभी तक मात्र सोलह रन बनाए, पहले में चाहे दूसरे में नौ। और पॉइंट्स का एवरेज देखोगे तो चौदह पॉइंट्स एवरेज है, तो आप चाहो तो इनको भी ड्रॉप करके चल सकते हो। उसके बाद अहमद चौधरी एकदम बकवास विकेट कीपर है, ये किसी भी कंडीशन चाहे दुनिया पलट जाए तब भी ये रन नहीं बनाएगा बंदा। इसके रिकॉर्ड आपको दिखाऊँ तो तेरह मैच में पच्चीस रन है, एक रन और एक रन बनाया है अभी तक, और छः पॉइंट्स का एवरेज है। तो मेरे हिसाब से आप इनसे लगभग दस किलोमीटर की दूरी बना के रखिएगा, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हो। उसके बाद नाविद हसन है, दो मैच में दस रन है, चौदह पॉइंट्स का एवरेज है। इसके रिकॉर्ड आपको बता दूँ बहुत ज़्यादा मतलब इतने अच्छे नहीं है, बट जो ओवरऑल रिकॉर्ड है वो बहुत गजब है। ग्रैंड लीग में इसको जरूर से ट्राई कर लीजिए भाई मेरे, जरूर से ट्राई करो। कल तुम लोग कमेंट करो कि भाई तुमने ग्रैंड लीग जिता दी, ठीक है। उसके बाद अदिल तारिक है, चौदह मैच में तिरपन रन ओवरऑल है और इस टूर्नामेंट में एक रन और तेरह रन है, तो ये भी इतना कुछ खास नहीं है, नौ पॉइंट्स का एवरेज है। और उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से बात करूँ तो अदल अफजल सत्ताईस मैच में इक्कीस रन उन्नीस विकेट, पहले पहले मैच में विकेट बॉलिंग नहीं की थी, दूसरे में बॉलिंग नहीं की थी, तीसरे में बॉलिंग की, एक विकेट निकाला, पैंतीस पॉइंट का एवरेज है, ठीक है। तो आप चाहो तो इनको टीम में रख सकते हो। उसके बाद बात करेंगे डोनास्टर्ड प्लेयर स्टैट्स, भाई स्टैट्स उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत रखते हुए वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दो हज़ार लाइक का एम है तो आई होप कि आप लोग कर दोगे। Telegram जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि अगर आप फैंटेसी की फील्ड में पैसा कमाना चाहते हो तो Telegram Channel ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आपने Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो फिर आप फैंटेसी की फील्ड में पैसा नहीं कमा सकते। यहाँ से डीएनए प्ले स्टैट्स की बात करूँ तो इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे होता रहता है, तो कभी किसी को ओपन करा दे, इनका कुछ कंफर्म नहीं है। तो जो भी कंफर्म बैटिंग ऑर्डर होगा Telegram पे भेज दूंगा, Telegram जरूर से ज्वाइन कर लेना। सादिक महमूद स्टैट्स बहुत अच्छे हैं, इनके नंबर बहुत अच्छे हैं। देखो तीस मैच में तीन सौ सत्तासी रन ओवरऑल है, बट इस टूर्नामेंट में एकदम जीरो तरीके से फ्लॉप है, ठीक है। पहले में जीरो, उसमें सेकंड में फोर कर रहे हैं, फोर पॉइंट्स का एवरेज, कुछ नहीं बकवास कर रहे हैं, बट ग्रैंड लीग में इनको जरूर आज ट्राई कर लेना भाई, ये कुछ भी कर सकता है बंदा, स्टैट्स बहुत अच्छे हैं। उसके बाद कादरफुल उत्तम जाई, जो भी विकेट कीपर का नाम है, इसका छब्बीस मैच में पाँच सौ सत्तासी रन है ओवरऑल। इस टूर्नामेंट में भी ये गजब का शुरुआत कर रहे हैं, हालांकि स्कोर बहुत बड़ा नहीं किया, बट जो शुरुआत है बहुत तेज कर रहे हैं, ठीक है। पहले में तेरह है, सेकंड में बीस है, उनचालीस पॉइंट का एवरेज है। तो दूसरे विकेट कीपर से जिस जिससे मैंने आपको बोला दस किलोमीटर की दूरी बना के रखी है, तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हो या स्मॉल लीग जीत सकते हो, तो उससे तो इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद राजमल सिंघवाल, भाई ये बंदा कमाल ही है, चौवालीस मैच में एक एक हज़ार तैंतालीस रन है और चौदह विकेट है। और इनका रिसेंट परफॉर्म देखोगे तेईस रन तीन विकेट, सत्रह रन तीन विकेट। और एवरेज पॉइंट देखोगे हर एक मैच में तो एक सौ सैंतीस पॉइंट दे रहा हर एक मैच में, मतलब हर एक मैच में कैप्टन ही बन रहा है ये। तो कैप्टन के लिए एक मस्त चॉइस रहेगी। लेकिन जो बंदे ग्रैंड लीग खेलने वाले, मैं उनको बोलूँगा कि आज इनको कैप्टन मत बनाइएगा, कैप्टन किसी और को बनाओ, इनको वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हो, ठीक है।
ये जरूरी नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ तो कैप्टन नहीं बने, कैप्टन बन सकता है, लेकिन रिस्क लेने में क्या जाता है। अब इसको तो सभी कैप्टन बनाएंगे, लेकिन अगर आप किसी और को कैप्टन बनाओगे हो सकता है बन जाए, तो फिर ही तो आप ऊपर जाओगे। अगर इसको कैप्टन होगा तो आप दूसरे लोगों की तरह नीचे रह जाओगे या एवरेज रह जाओगे। उसके बाद अमान अहमद जाई तीस मैच में ओवरऑल दो सौ तिहत्तर रन सोलह विकेट। इस टूर्नामेंट में बॉलिंग नहीं करा रहे, वैसे बॉलिंग कराते करियर में छः और चार किया अभी तक, दस पॉइंट का एवरेज है, तो इनको आप ड्रॉप करके चल सकते हो। सिलेक्शन काफ़ी आई है तो ये आपके लिए एक अच्छी चॉइस, मतलब अच्छी चॉइस नहीं होंगे, आपको जितवा सकते हैं क्योंकि लोगों की टीम में होंगे, ठीक है। मोहम्मद साफ़ी भाई तेरह मैच में दो सौ सोलह रन दस विकेट। मैंने लास्ट वीडियो में बोला था कि इसको कैप्टन बनाओ, अभी तक ये बंदा एकदम जीरो कर रहा है। पहले मैच में चार रन जीरो विकेट, सेकंड में तो ग्यारह रन किए बट बॉलिंग नहीं की है। डीडीबी का मतलब है did not ball, did not bat नहीं, बैटिंग की थी, ग्यारह रन बनाए थे बट बॉलिंग नहीं की थी, ठीक है। उसके बाद इसका पॉइंट एवरेज देखोगे तो बारह पॉइंट्स का एवरेज है, तो ग्रैंड लीग में इसको जरूर ट्राई करना। ग्रैंड लीग के लिए आज चार से पाँच प्लेयर काफ़ी हैं जो ऐसा हो सके, अगर वो चारों के पाँचों चल गए तो भाई आपको एक फर्स्ट रैंक लाने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। उसके बाद बासिर खान ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे बाईस मैचों में दो सौ निन्यानवे रन सत्रह विकेट। इस टूर्नामेंट में देखोगे तेरह रन एक विकेट, फिर zero run zero sorry zero run एक विकेट। और पॉइंट्स एवरेज देखोगे तो काफ़ी अच्छा चवालीस पॉइंट एवरेज है, ठीक है। उसके बाद साहिल जदरान तिरपन मैच में दो सौ सत्तर रन इकतीस विकेट, फिर इस टूर्नामेंट में देखोगे जीरो रन जीरो विकेट और छब्बीस रन जीरो विकेट। लेकिन ये बंदा बैटिंग बॉलिंग दोनों कराता है तो आपके लिए अच्छा हो सकता है। और पॉइंट्स का एवरेज देखो अड़सठ पॉइंट का एवरेज है, काफ़ी अच्छा है। हर एक मतलब अड़सठ पॉइंट टी में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, लगभग वाइस कैप्टन भी बना सकते हो ग्रैंड लीग में। उसके बाद सरफराज जादरान, ये दूसरा जादरान है वो साहिल जादरान है, सरफराज जादरान, कंफ्यूज मत हो जाना। एक बॉलिंग सेक्शन में, एक ऑलराउंडर सेक्शन में। ये ऑलराउंडर सेक्शन में है, ये बॉलिंग सेक्शन में है। जो बॉलिंग सेक्शन वाला है वो लगभग नॉर्मल सा ही है, सत्रह मैच में छियालीस रन आठ विकेट है, चौबीस पॉइंट का एवरेज है। ग्रैंड लीग में तो ड्रॉप भी कर सकते हो, स्मॉल लीग में क्या पता, मुझे नहीं पता, आप देख लेना, मेरे हिसाब से तो नहीं लेने वाला, ठीक है। उसके बाद मोहिबुल्ला शिनवारी सत्ताईस मैच में तिरानवे रन एक विकेट है, इसको भी ड्रॉप कर सकते हो, नौ पॉइंट का एवरेज है। उसके बाद इशाक साफी अट्ठाईस मैच में पैंतालीस रन ओवरऑल नौ विकेट है, यहाँ पे बॉलिंग करा रहे हैं, जीरो विकेट जीरो विकेट मिला, तेईस पॉइंट का एवरेज है, इनको भी ड्रॉप करके चल सकते हो। उसके बाद वाली खान, वाली खान का बताऊं तो दो मैच में अभी तक जीरो रन है, ना बैटिंग कर रहा है ना बॉलिंग कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा, आठ पॉइंट का एवरेज है, पता नहीं कैच वगैरह पकड़ा होगा। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो देखो कैप्टन वाइस कैप्टन स्मॉल लीग के तो एहसान यूसुफ काफ़ी अच्छा है, आर सिंहवाल को सभी बनाएंगे, बलविंदर सिंह काफ़ी लोगों को वाइस कैप्टन है, इमरान आसिफ काफ़ी लोगों का वाइस कैप्टन है, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आकिब इकबाल काफ़ी एक डिफरेंशियल चॉइस हो सकता है। तो बात करेंगे मेरी टीम के बारे में, तो फटाफट से चलते हैं Dream11 में। तो भाइयों हम आ चुके हैं Dream11 में। यहाँ पे देखो ये तो मेरी Final team है अभी के लिए, बट इसमें बहुत से चेंजेस होना मतलब कंफर्म है, क्योंकि हो सकता है मैं यहाँ से किसी को ड्रॉप कर दूँ, हो सकता है मैं एम साफ़ी को ड्रॉप कर दूँ क्योंकि अभी तक कुछ किया नहीं, हो सकता है मैं तारिक को ड्रॉप कर दूँ। मेरे जो ऑप्शनल प्लेयर है ना, मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ, एम साफ़ी ऑप्शनल है, इसको ड्रॉप कर सकता हूँ, ए यूसुफ कन्फर्म है, इकबाल कन्फर्म है, आर सिंहवाल कन्फर्म है, एम मिर्जा एहसान कन्फर्म है, आई आसिफ कन्फर्म है, बलविंदर सिंह कन्फर्म है और विकेट कीपर कन्फर्म है, एस जदरान कन्फर्म है, बी खान कन्फर्म है। मेरे को जो डाउट है वो ए तारिक में और ए एम साफ़ी में है, जो दोनों का डिसीजन होगा वो Telegram पे बता दूंगा, जो भी होगा Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा है, आपको बता दिया है। ज्वाइन भी कैसे करना है, at the rate F T H eight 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 seven seven लिखना है तो Telegram Channel आ जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।